बाबा के तेल ने भाबी और मुझे एक साथ प्रेगनेंट कर दिया। ऐसा क्या था उस तेल में जब मैंने उस तेल का लैब में टेस्ट कराया तो मेरा नाम पूजा है और मेरी उम्र 24 साल है। मैं अपनी प्रिक्षा की त्यारी कर रही थी। तबी अचानक बाहर से मैं अपनी चप्पल पहन कर फोरण भागी। मैं जैसे ही दर्वाजे तक पहुची मैंने देखा कि भाबी रोती हुई अंदर आई और भागते भागते अपने कमरे में जाकर बंध हो गई जबकि मम्मी उनके पीछे अंदर आई। मैंने जब मम्मी से भाबी के रोने की बहुत हैरान हुई कि भाबी तो इतनी अच्छी है उन्होंने कभी किसी किसम का ड्रामा या मकारी नहीं की तो फिर मम्मी ऐसे क्यों कह रही है ये सोचती हुई मैं प्रेशान सी अपने कमरे में जाकर पढ़ने लगी पूरा दिन योही खामोशी से भरा उदासी से गुजरा था पूरे दिन भाबी कमरे से बाहर नहीं निकली थी और मेरी प्रिक्षा आने वाली थी तो मैं पढ़ाई कर रही थी और मजबूरन खाना मम्मी को ही बनाना पड़ा ये मेरे लिए आज के दिन का दूसरा सबसे बड़ा जटका था क्योंकि जब से भाबी शादी करके आई थी उन्होंने मुझे और मम्मी को कीचन में कदम रखने के लिए मना कर दिया था क्योंकि वो कीचन का सभी काम खुद ही बहुत अच्छे से करती थी मेरे भाई किसी और शहर में जोब करते थे कल वो आने वाले थे अक्सर भाई जब आते थे तब भाबी अपने हाथ से उनक खाना बनाती थी और फिर बाद में खुद भी अच्छे से त्यार होकर उनका इंतजार करती थी लेकिन आज ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था और मुझे ये मामला बहुत ज़्यादा परिशानी में डाल रहा था क्योंकि मुझे पता नहीं था कि क्या हुआ लेकिन मैं चुप- दिन भी ऐसे ही चलता रहा भाबी ने खुद को कमरे से नहीं निकाला और आज खाना भी मम्मी ने खुद ही बनाया रात जब भाई घर आये डाइनिंग टेबल पर भाबी को नहीं पा कर तो मम्मी से उनके ना होने की वज़ा पूछने लगे तो मम्मी ने हड़ बढ़ा कर बहाना बना दिया कि उसकी तबियर ठीक नहीं है मैंने हैरान होकर मम्मी को देखा तो मम्मी ने मुझे घूर कर चुप रहने का इशारा किया मैं भी खामोश हो गई कि चलो भाई जब कमरे में जाएंगे तो भाबी से बात करने के बाद सच वैसे भी सामने आ जाएगा हम जल्दी से डुपलिकेट चाबी लेकर आ गए और रूम खोलने लगे भाई जैसे ही रूम में गए तो उन्होंने देखा कि भाबी अभी तक सो रही है भाई ने जल्दी से अपना रूम अंदर से लोक किया और उनके पास चले गए मैं पानी देने मम्मी के कमरे में गई थी और जब वापस आ रही थी तो मैंने देखा कि भाई बहुत गुसे में मम्मी के कमरे में गए लेकिन मुझे देख कर कहने लगे छोटी तुम अपने कमरे में जाओ मुझे मम्मी से अकेले में कुछ बात करनी है मैं भाई का हुक्म सुनते ही एकदम कमरे से बाहर चली गई ल चायद मैंने कुछ गलत तो नहीं सुन लिया कि भला मम्मी ऐसा कैसे कर सकती है भाई बहुत ज़्यादा गुसे से मम्मी से कह रहे थे कि मम्मी आपको भगवान का वास्ता आप मेरी पतनी की जान छोड़ दें वो बहुत सीधी है वो बहुत शुशील है आप उससे ऐसा काम नहीं करवाए जब भगवान को हमें संतान देनी होगी तो वो खुद दे देगा लेकिन मैं अब आपसे कह रहा हूं कि आज के बाद अगर आप मेरी पतनी को किसी दो टके के बाबा ये किसी गली महले के पंडित के पास लेकर गई तो याद रखिएगा मैं अपनी पतनी को अपने साथ लेकर चला जाऊंगा और ये घर छोड़ दूँगा और ये सिर्फ धमकी नहीं है भाई के घर छोड़ने की बात पर मम्मी फोरण रोने लगी और कहने लगी कि बेटा ये सब मैं तुम्हारे लिए ही तो कर रही हूं तुम्हारी संतान का मुझ देखने के लिए ये जतन कर रही हूं लेकिन बेटा तुझे अगर नहीं पसंद तो मैं नहीं ले कर जाऊंगे दुवारा उसे लेकिन बेटा देख मैं तेरे आगे हात जोड़ती हूं तुम यह घर छोड़ कर नहीं जाना मैं कैसे रहूंगी तुम लोगों के बिना भाई मम्मी की बात सुन कर ठंडे पड़ गए और मम्मी को गले लगा कर बोलने लगे कि मम्मी मैं कहीं नहीं जा रहा लेकिन याद रखें कि मेरी पतनी बहुत सीधी, शुशील और पवित्र ओरत है, उसे ये सब बिलकुल अच्छा नहीं लगता, भगवान के लिए उसे किसी के सामने ना ले कर जाए मम्मी ने हां में सीर हिला दिया, भाई उनका माधा चुम कर अपने कमरे में चले गए, भाई के जाते ही मैं दरवाजे के पीछे से निकल कर अपने रूम में आ गई, लेकिन कमरे में आते ही मैं लगतार अपने कमरे के चक्कर काटने लगी, मेरी दिमाख में एक ही बात चल रही थी कि आखिर मम्मी भाबी के साथ क्या कर रही है मम्मी भाबी को आखिर किस पंडित बाबा के पास लेकर गई थी क्यों भाई बार बार एक ही बात किये जा रहे थे कि मम्मी मेरी पतनी बहुत पवित्र ओरत है वो ये सब नहीं कर सकती उसे ये अच्छा नहीं लगता कु कि ऐसा नहीं हो सकता, भला मम्मी भावी के साथ ऐसा क्यों करेगी, भला मम्मी अपने ही बेटे का घर क्यों खराब करेगी, लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं होता, तो भाई बार-बार मम्मी से ऐसा क्यों कहते, कि मेरी पतनी बहुत पवित्र है, बहुत शुशील है, कुछ तो उगरबट जुरूर है, मैं इसी सोच में बहुत देर तक उलजती रही, आखिर मैं इन सब सोचों से तंग आ चुकी थी, इसलिए सर जटक कर पढ़ने बैठ गई, पूरे दस दिन हम सब के साथ भाई ने गुजारे, वो अपनी जौब के लिए दूसरे शहर में चले गए थे, दिन यूँ ही गुजरने लगे, लेकिन अब सब पहले जैसा होने लगा, मम्मी उस दिन की भाई की जाने वली धमकी के बाद भाबी को किसी भी पंडित या बाबा के पास लेकर नहीं गई थी, इसलिए भाबी बहुत खुश हुई, और खुशी-खुशी से रहती थी, बात बदल देती, और एकदम से मेरे पास से उठकर चली जाती, मुझे उनके इस विवार से बहुत हैरत होती, कि आखिर भाबी इस तरह घबरा क्यों रही है, और मुझे कुछ क्यों नहीं बता रही, दूसरी तरफ मम्मी का विवार भी मुझे हैरत और परिशानी में डाल था, वो अकसर भाबी के कमरे में घुस कर उनसे पता नहीं क्या क्या कहती रहती, लेकिन जैसे ही मैं उनके कमरे में जाती, तो मम्मी और भाबी दोनों ही घबरा जाती, बलकि मम्मी तो मुझे बहुत गुसे से बाते भी सुना देती, और कभी कभी तो कमरे से निकल जाने को भी कह देती, मैं बहुत ज़्यादा परिशान थी और हैरत में भी थी कि आखिर ऐसा कौन सा राज चल रहा है मम्मी और भाबी में, मम्मी अपना विहार ऐसा क्यों कर रही है, जैसे कि वो कोई राज चुपा रही हो, कुछ तो था ऐसा जो गलत था, कुछ तो था ऐसा जो मम्म हम सब से चुपा कर भाबी से करवा रही थी, लेकिन वो आखिर ऐसा कौन सा राज था, मुझे अक्सर ये सारे सवाल बहुत ज़्यादा परिशान रखते थे, मैं नहीं चाहती थी कि मेरी मासूम सी भाबी के साथ कुछ गलत हो, लेकिन मुझे सच भी तो नहीं मालूम था न मैं ऐसे कैसे किसी पर इलजाम भी लगा सकती थी, इसलिए मैं मजबूर होकर खामोशी से सही वक्त का इंतजार करने लगी, अब घर का महौल मुझे बहुत ज़्यादा घुटन सा लगने लगा था, भाबी घर का काम करके चुपके से कमरे में जाकर बंद हो जाती, भाबी अब मेरे पास बैठना भी बंद कर दिया था, और उसकी वज़ा यही थी, कि वो जब भी मेरे पास बैठती, तो मैं वही सवाल करने लग जाती, इसलिए उन्होंने मुझसे अब दूरी बनाने शुरू कर दी थी, जबकि मम्मी तो गुसे में घूमती ही रहती थी, जैसे उ उन्हों का कोई भी काम पूरा ना हो रहा हो, लेकिन मेरे पूछने पर मुझे सक्ती से डाट दिया करती, मैं बहुत बेसबरी से भाई के आने का इंतजार करने लगी, मैंने दो तीन बार भाई को कॉल करके कहा भी, कि भाई इस बार प्ली जल्दी घर आ जाए, मुझे आप से बहुत ज़्यादा important बात करनी है, लेकिन भाई ने कहा कि बेटा, मैं तुम्हारे बुलाने पर एकदम घर आ जाता, लेकिन इस महीने सारी जिम्मेदारी मेरे उपर है, और कंपनी के कुछ employees भी छुट्टी पर घर गए है, इसलिए मैं चाहा कर भी नहीं आ सकता, बेटा बस कुछ दिन की ही तो बात है, फिर मुझे आ ही जाना है, फिर हम बैटकर आराम से बाते करेंगे, भाई की मजबूरी को देखते हुए, मुझे चुप चाप रहना पड़ा, मैं चुप चाप भाई के आने का इंतजार करने लगी, एक दिन मम्मी की दोस्त मिठाई का डिब सी थी, जबकि मम्मी भी उनकी इस अजीब सी हरकत में उनका पूरा-पूरा साथ दे रही थी, जबकि उनकी यही चीज मुझे चोकने पर मजबूर कर रही थी, थोड़ी देर गुजरी, तभी भाई नास्ते से भरी ट्रे लेकर आई, भाई ट्रे रखने के बाद उठकर जा थोड़ी देर हमारे पास बैठ जाओ, मेरी फ्रेंड आप से कुछ बात करना चाहती है, मम्मी और उनकी दोस्त बार-बार नजरों से बाते कर रही थी, और फिर उन दोनों के चहरे की मुस्कुराहट मुझे किसी अनहोनी का पता दे रही थी, मुझे पर हैरत के पहाट तू दे दिया, अपनी शादी के पहले ही साल मेरी बहु ने मेरी गोद में एक सेहत मन्द पोता डाल दिया, मैं तो बहुत ही खुश किसमत हूँ, आंटी पूनम का अंदाज कुछ ऐसा था कि जैसे वो भावी को नीचा दिखाने की कोशिश कर रही हो, भावी भी बेचारी सर नी खुश खबरी नहीं सुनाई, अभी तक भावी उनका सवाल सुनकर बहुत ज़्यादा दुखी हो गई थी, वो नजरे जुकाए, नामे सीर हिलाने लगी, आंटी पूनम फिर से भावी का चहरा चूँकर कहने लगी, कि बेटा हो तो तुम बहुत खुबसूरत, कोई एब भ बात क्या है, कि अभी तक तुम खाली दामन हो, फिर वो एकदम चहरे पर हाथ रखकर कहने लगी, क्या तुम बांच तो नहीं, उनका सवाल सुनकर भावी रोने लगी, और कहने लगी, कि नहीं आंटी, ऐसा कुछ नहीं है, जब भगवान को मनजूर होगा, तब भगवान म नसल को कौन समझाए, उनकी बात सुनकर भावी अपनी आँखों से आशु साफ करके अपने कमरे में चली गई, आंटी भी मम्मी से मिलकर एकदम चली गई, आंटी पुनम के जाने के बाद, भावी थोड़ी देर में ही अपने कमरे से बहार निकल कर मम्मी के पास आए, और अपने आशु साफ करते हुए कहने लगी, कि मम्मी मैं राजी हूँ, उस बाबा के पास जाने के लिए, बस ये बात किसी भी तरह आकाश को पता ना चले, मम्मी मुस्कुरा कर कहने लगी, ये तो तुने बहुत अच्छा फैसला किया, और भला मैं क्यों बताऊंगी अपने सहे जाते, बस इसलिए मैंने ये फैसला कर लिया, और आप बेफिकर रही है, मैं किसी भी तरह यह बात आकाश को पता लगने नहीं दूंगी, भाबी यह कहते हुए और रोते हुए दुबारा अपने कमरे में चली गई, जबकि भाबी के जाते ही, मम्मी भी हस्ती हुई, अ बहुत अजीब लगा, इसलिए मैं भी धीरे से मम्मी के पीछे जाकर उनके दरवाजे के पीछे खड़ी हो गई, मैं अंदर जाकने ही लगी थी, कि मैंने सुना कि मम्मी कह रही थी, कि वा पुनम, क्या एक्टिंग की है तुने, देख तेरा नाटक काम आ गया, तेरे जाते ही मेरी बहु मेरे पास आई, और वो करने के लिए राजी हो गई, जिसके लिए शायद मैं उसे कभी राजी नहीं कर सकती थी, देख पुनम, तेरी एक चाल में ही मेरी बहु इस बाबा के पास जाने के लिए तैयार हो गई, अरे मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा, कि मैं अभी चक्कर खाकर गिर जाऊंगी मेरे लिए यही सोचना ही जान का बवाल था कि मम्मी ने किस तरह भावी को अपने इस घिनोने जाल में फसाया था भला मम्मी ऐसे कैसे कर सकती है मैं यही सब सोचने में मगन थी जब मुझे मम्मी के कदमों की आवाज सुनाई दी मैं ज भावी तो रात का खाना खाकर अपने अपने कमरों में जाकर सो गई लेकिन ना तो मुझसे खाना खाया गया और ना ही मुझे पूरी रात नींद आई और बस यही सोचती रही कि आखिर कल मम्मी भाबी के साथ क्या करने वाली है आखिर वो क्या करवाना चाहती है भाबी से इनी सोचों में मेरी आँख कब लग गई मुझे पता ही नहीं चला देर रास से सोने की वज़े से सुबह मेरी आँख बहुत जादा लेट खुली थी मैं ही टैंशन में वक्त गुजरता गया शाम हो गई शाम को मैंने देखा कि भाबी त्यार खड़ी हुई मम्मी का इंतजार कर रही है जिबकि मम्मी पता नहीं किस से अंदर अपने कमरे में बाते कर रही थी थोड़ी देर बाद मम्मी बाहर आई और भाबी से कहने लगी अब तुम्हारे जाने की कोई जरूरत नहीं है तुम अपने कमरे में जाओ मम्मी की ये बात सुनकर भाबी खुशी खुशी अपने कमरे में चली गई मुझे ये जानकर बहुत हैरानी हुई आखिर मम्मी ने क्यों अपनी खुद की चाल बेका जाने दी फिर मैंने सोचा कि शाय मम्मी से पूछा कि आप इस तरह कहां जा रही हैं तो मम्मी फोरन से गुस्से में बोली कि मैं तुम्हें जवाब दूँगी तुम मेरी बेटी हो ना कि मैं तुम्हारी इसलिए चुपचाप अपने कमरे में जाओ मैं थोड़ी देर में आ जाओंगी मैं मम्मी का यह वहवार बहुत हैरान हुई और फिर चुपचाप किचन में जाकर अपने लिए चाए बनाने लगी चाए बनाने के बाद मैं वही बाहर बैठ कर पीने लगी अभी मैंने दो चार घूट पिये ही थे कि मैंने देखा कि मम्मी जल्दी जल्दी दरवाजा खोल कर अंदर आई दरवाज लगी कि बाबा ने ये तेल दिया है और वो कह रहे थे कि यह तेल उन्होंने बांज औरतों के लिए तियार किया है ना जाने कौन कौन सी जड़ी बूटियों से बनाया है ये तेल बाबा कह रहे थे कि तुम्हें रोजाना ये तेल अपने पेट पर लगाना है देखना कि तु भी उसकी पतनी ये तेल लगाने से गर्वती हो जाएगी। भाबी ने तो मम्मी की बातों पर यकीन करके वो तेल लगा लिया, लेकिन मुझे मम्मी के उस बाबा की किसी बात पर यकीन नहीं था, और ना ही उस जड़ी बूटियों वाले तेल पर यकीन था, आखिर मैं medical student थी इसलिए मुझे बहुत अच्छी तरह से पता था कि अभी तक ऐसा कोई भी तेल science नहीं बना पाई ये तो सरसर जूट है ऐसा कैसे हो सकता है मैं ये सब सोच ही रही थी कि तभी भाई के जोरदार नमस्ते करने की आवाज से मैं होश में आई कर रहा था इसलिए मैंने ये सब कहा था अब घर का महौल खुश गवार हो गया था मम्मी भाई से चुप कर वो तेल रोज रात को भाबी को लगा रही थी और भाबी भी चुप चाफ से वो तेल लगवा लेती थी क्योंकि वो भी मा बनना चाहती थी एक दिन भाबी खुशी से मम्मी के पास आई और कहने लगी कि मुबारक हो मम्मी आप दादी बनने वाली है मम्मी खुशी से भाबी को गले लगा कर उनके कान में धीरे से बोली देखा बाबा जी के तेल का करिश्मा भावी जोर जोर से हां में सीर हिलाने लगी लेकिन मेरे लिए यकीन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था भला ऐसे कैसे हो सकता है इसलिए भावी के कमरे में गई और वो तेल चुपके से अपने डुपटे में छुपा कर अपने कमरे में चली आई अब मैंने मम्मी और भावी से चुपकर वो तेल इस्सेमाल करना शुरू कर दिया और एक दिन मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ जिससे मेरी आँखे बाहर को आ गई मुझे लगा मेरे सर पर आसमान गिर गया हो जैसे मुझे अपने पैरों पर खड़ा रहना मुझे हो चुका था क्योंकि मैं सच में गर्वती हो चुकी थी यकीन नहीं कर पा रही थी कि सिर्फ एक तेल की बदोलत ये कैसे मुम्किन था इसलिए अगले दिन युनिवर्स्टी जाते हुए मैं वो तेल की बोतल भी अपने साथ ले गई और युनिवर्स्टी पहुँचते ही मैं सीधा लैब में गई और वहां के डीन से बात करके चार-पाँच एक्सफर्ट टीचर की निगराने में उस तेल का टेस्ट करवाया टेस्ट में जो राज मेरे सामने आया तो उसने मुझे हैरान कर दिया मैं अपनी सोचने समझने की शक्ती भूल चुकी थी मैं हैरत से दंग बस उस तेल को देखे जा रही थी मैं जल्दी से वो तेल पकड़ कर अपने घर भागी मेरा नाम पूजा है मैं MBBS पढ़ रही थी हम दो बहन भाई हैं मेरे पिता जी छे साल पहले इस दुनिया से चले गए मेरे भाई की शादी मेरे पापा के दोस्त की बेटी से हुई थी गरवती होने के बाद जब मैं तेल टेस्ट करवाने के लिए लैब पहुची तो मुझे मालूम हुआ कि वो सादा सा गोले का तेल है इसमें किसी भी तरह की कोई जड़ी भूटिया या कोई और दवाई शामिल नहीं है इस बात ने मुझे बहुत हैरान कर दिया इसलिए में तेल पकड़ कर जल्दी से युनिवर्सिटी से बहा निकली युनिवर्सिटी से मैं सीधा हॉस्पिटल आए और सीधा अपने टेस्ट करवाए टेस्ट की रिपोर्ट पढ़ते ही डॉक्टर मुझे से कहने लगी कि फूर पॉजनिंग की वज़े से आपको लगतार उल्टिया आ रही है ये सुनकर मैं अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुई कि एक पड़ी लिखी लड़की होने के बावजूद भी मैं इन बातों पर कैसे यकीन कर सकती थी डॉक्टर के बताने के बाद और उनके इंस्ट्रक्शन लेकर मैं घर वापस आ गई और आते ही भाई के सामने मम्मी और भाबी को बुला कर इस तेल के सच्चाई बताने लगी मम्मी तो ये सब सुनते ही सदमे में चली गई जबकि भाबी रोते हुए कहने लगी कि मुझे तो पहले दिन से वो बाबा कोई फरेभी लगता था जब मैं पहली बार उनके पास गई तो वो शक्स कभी मेरे हाथ पकड़ लेता तो कभी मेरे कंधे पर अपना बाजू रख देता मैंने मम्मी को ये सब बताया लेकिन मम्मी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया मम्मी का भरोसा तूटा तो वो रोते हुए कहने लगी कि मैं तो अपने बेटे की संतान देखने की खातिर इतनी अंधी हो गई थी कि उस फरेबी के पहचान नहीं कर सकी यह मामूली सा तेल उसने मुझे तीन तोले सोना और दो लाख रुपे लेकर दिया मम्मी रोते हुए अपना माथा पीटने लगी आखिर मैंने ये क्या कर दिया हाई मेरी दोलत और मैं अफसोस से मा को देखने लगी भाई ने एकदम उस धोंगी और फरेबी बाबा के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई क्योंकि उस बाबा के खिलाफ पहले भी बहुत सारी रिपोर्ट दर्ज थी इसलिए अगले ही दिन उस धोंगी बाबा को गिरफतार कर लिया गया और उसका ठीकाना भी बंद कर दिया गया भाई उस बाबा का अंजाम बता कर बस इतना बोले कि मम्मी अगर इस दुनिया में कोई पत्ता भी हिलता है तो वो भी मेरे भगवान की मर्जी से इसलिए भगवान पर यकीन करने से हर चीज मिल जाती है लेकिन उसके लिए सब्र करना जरूरी है काश आपने भी भगवान पर यकीन किया होता और सब से काम लिया होता तो आज आप अपनी सदियों की जमा पुंजी लुटा कर बैठी ना होती ममी ने रोते हुए हामे सीर हिला दिया शायद भाई की बाते समझ में आने लगी थी तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है कोमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तो आपको हमारी ये मज़ेदार कहानी कैसी लगी आप हमें कोमेंट बोक्स में जरूर बताएँ यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है ये फिर ऐसी कोई कहानी जिससे कुछ शिक्षा मिले तो आप हमारे साथ उसको जरूर शेयर करें दोस्तो यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली प्रेर नदाय कहानिया सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें यदि आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो जुरूर करें तो दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसी ही जबर्दस कहानी ये टिप्स के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद आप सभी अपना ख्याल रखना आपका दिन शुब वा मंगल में हो